हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं कच्छे कठ हलकी सबजी और बॉर यह हमारे मितला का एक बहुत ही स्वाधिस्ट सबजी और बॉर है कच्छे कठ हलकी हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल गुल दस्ता में आपका स्वागत है अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिले बीना प्याजला सुनवाली हम कच्चे कठल और आलू की सबजी बनाएंगे रस्दे वाली तो आएए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं इसे बनाने के लिए हमें कच्चा कठल चाहिए कच्चे कठल को हम पहले काट लेंगे छिलका के साथ ही और आलू आलू को धो करके हमें स हमने जो कठल लिया है वो छिलके के साथ है तो इसको हम इस तरह से चाकूब पर हलका सा तेल लगा करके इसके टुक्रे काट लेंगे और फिर इसे उबालने के लिए हम रखेंगे लेकिन कई बार मार्केट में छिला हुआ कठल भी मिलता है तो अगर आप छिला हुआ कठल जिससे कि इसमें जो कठल का एक चिप चिपा सा दूस जैसा निकलता है वह जाद नहीं चिपकता है ज्यादा चाकू में अब देख रहे हैं और इस तरह से इसे हम छोटे पीस बना करके कूकर में आलू के साथ एक सीटी तेज पर और एक सीटी कम कर मीडियम आज पर हम लगा करेंगे चलका के साथ वोयल हम कर लेंगे जिससे हम चीप चिलने में असानी होती है और हाथ में ज्यादा हमें इसका जो चिप चिप चिपा अब दूद सा रहता है वह भी नहीं लगता भी नहीं लगता है कि गैसम झाला लिये हैं को कठल हमारा वह चुका है इसे छान करके आप हम छान लिए हैं और इसे इस तरह से इसका छिलका निकाल लेना है कठल को उबाल कर जब छिलते हैं तो बहुत ही आसानी से छिल जाता है और आलू को भी हमें छिल लेना है यहां पर हमें कठल की सब्जी भी बनानी है कठल आलू की ग्रेवी वाली और हमें बॉर भी बनान पीस काट लिये और बर्ग के नियुका सब्सक्राइब कर लेंगे पीस काट लेने हैं और अलो को भी छिल करके हमें चोटे टुक्रिय काट लेने हैं यह हमने कठल और आलू को काट लिये हैं जितनी की हमें सब्जी बनानी है वो हम अलग कर लिये हैं और बार के लिए हमने उबले कठल अलग रख लिये हैं अब इसके लिए हमें चाहिए मसाले दो बरा चमच धनिया पाउडर दो बरा चमच जीरा पाउडर लाल मिर्च पाउडर आप जितना तीखा खाना पसंद करें उसके हिसाब से एक छोटा चमच गर्म मसाला पाउडर खल्दी पाउडर और नमक स्वादा नुसार फोरन के लिए चाहिए हमें तेजपता सुखी लाल मिर्च पाउडर और हींग पाउडर कैसे बनाते हैं और क्या है यह अगर आपको मालूम नहीं हो तो इसका वीडियो है हमारे चैनल पे लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिये हैं होममेट गरम मसाला और पांस फुरन कैसे बनाते हैं वो वीडियो आप देख सकते हैं तो आई ये अब हम इसे बनाना शुरूर करें करा ही हमने गरम हमने के लिए रख दिया है पहले हमें अलू को भूनना है और कख्छल को भी भूनना है इसके लिए थूरा साहीं हम तेल यहां रखेंगे और तेल गर्म हो गया है तो आलू को पहले हम भून लेते हैं चलाते हुए ही इसे हमें भूनना है हल्का सा लाल हो गया तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसी तरह से हमें कठल को भी भून लेना है कि इसे भी हल्का लाल होने तक हमें भूनना है पीच पीच में हम इसे पलगते रहेंगे कठल हमारा भून चुका है तो इसे अब निकाल लेंगे यह हमारा कठल और आलो और इसी तरह से हमें और भी जो कठल बचा हुआ है उसे भी हमें भून लेना है कठल और आलो हमारा भून चुका है तो अब हम इसे इसके सबजी बनाने की तयारी करते हैं तो इसके लिए हम यहां पोरन के लिए घी लेंगे अबले हुए कठल और आलो की सबजी हमारा जो टेरिशनल है वो उसको हम गी में ही बनाएंगे मेर, आधि परुंबर मिर्च फूरं के लिए तेजप्ता, लाल मिर्च, पाँच फूरंunden इस भी ढालकर करके हलका साइज से लाल होन देंगे और अब हम इसमें मेर लेंगे। हिंग को अच्छा से लाल कर लेना हो सभी सब्जियों को पुरन के साथ अच्छी से मिक्स करेंगे और अब हम यहां आज कम कर लेंगे और इसमें मिक्स करेंगे बाफी के मसाले सबसे पहले हम हल्दी, नमक, नमक शवादानुसार हमें रखना है या जितनी क्वांटिटी सब्जी की हो उसे साफ से हम नमक रखेंगे अलका साइस से हम मिक्स कर लेंगे और आज को अभी हमें दीमाही रखना है अब हम इसमें जीरा पाउडर धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल करके इसे थोरी देर के लिए भूनेंगे इसे अच्छे से मिक्स करके और बिल्कुल धिमियाज पर इसे अभी हमें भूनना है इसे अब हम ढग देंगे और एक से दो मिनट ही हम ढग करके रखेंगे और फिर से धकन हटा कर हम इसे चला लेंगे इस तरह से हर एक दो मिनट के बाद से हम चलाएंगे और धकन रख करके हम भूनेंगे ताकि हमारा जो हमने मसाले का जो पाउडर डाला है वो अच्छे से भून जाए मित्ला का जो ट्रेडिस्नल आलू कठल का सबजी है वो बिना प्याज लसुन का ही बनता है इसमें प्याज लसुन या टमाटर की कोई जरूरत नहीं है सबजी हमारा भून चुका है तो अब हम यहां इसमें ग्रेवी जितना हमें रखना है उसके हिसाब से हम यहां पाने डाल लेंगे लेकिन ग्रेवी यहां थोड़ा ज्यादा अभी हम रखेंगे ताकि खॉल करके जब हमारा सब्जी तयार हो तो जब हम इसे रिष्ट होने के लिए रखें तो हमारे पास ग्रेवी बचें क्योंकि बाद में सब्जी काफी सारा रस सोख लेता है तो यह हमें ध्यान रखना है कि अभी हम ठ्वारा सज्यादा पानि रखेंगे इसमें अब हम गरम-मसाला जब काप करेंगे का अब करें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर यॉद्ध कर के एक बाल टेजा जाज पर आने के लिए रख देंगे अब हम इसे ढख देंगे और तेज आज पर अच्छे से एक वाल आने देना है सब्जी हमारा खौल चुका है तो यहां पर हम गैस आफ कर लेंगे और ढख करके इसे अब हम रख देंगे और रहें 10 मिनट के लिए उसके बाद हम परोशन गया है इसा तरह से हमारे कठल की उभले हुए कठल और अलू की सब्जी तयार है यह देखने में जितना ही सुन्दर लगता है, खाने में उतना ही स्वाधिस्ट होता है, तो आप भी बना इस तरह से कच्छे कठल और आलू की सबजी, मुझे उमीद है आपको यह टेस्ट पसंद आएगा, और अब हम बनाते हैं हमारा दूसरा एटम कठल का बॉर, तो इसके कठल हम पहले से उबाल कर रखे ही हुए है, लेकिन इसके लिए हमें चाहिए पिठार, जो कि भींगे हुए चावल से बनता है, तो इसके लिए हम यह चावल लिए हैं, इसको अरवा चावल कहते हैं, सफेद वाली चावल, यह बॉयल राइस नहीं है, तो सफेद जो कच्छ चावल मिलता है मार्केट में वो लेना है, और उसे इस तरह से पानी डाल करके कम से कम, धाय से तीन घंटे के लिए भींग होना है, ताकि जो हमारा पिठार हो, चावल का जो पिसा हुआ पेस्ट बने, वो बिलकुल सॉप्ट बने, करीब धाय घंटा करीब मरा हो चुका है, पिठार भींग चुका है, तो अब हम इसका पानी निकाल लेंगे सारा, और इसे अब हमें मिक्सी में पीस लेना है, यह चावल जितने अच्छे से भींगा हुआ रहेगा, आपका पिठार उतना ही सॉफ्ट होता है, इसलिए धाय से तिन घंटा जरूर इसे भींग होना है, और अब इसमें थोरा सा पानी डाल करके हम पीस लेंगे, एक बिल्कुल Jaspray थीक पेस्ट पीस लेना है, अभी हम बिलकुल थोरा सा पानी डालेंगे इसमें अगर जरूरत होगी भी इसे पीसते समय तो बीच में हम थोरा सा पानी अब डॉल का इसे एक थिक पेस्ट में ले है अब देखिए कितना गाड़ाँ हमने पीस ओं इसे पतला नहीं पीषना हब नहीं तो फिर बोर्र में बहुत पतला हो जाएगा और नहीं बन पायब तो इसलिए बॉर्र बनाने के लिए जब्स पीठाँ पिष है तो इतना तो इतना फीप है और बिल्खोल है स्मूथ आप निकाल ले रूम टेंपरेचर पर आने दें और इसका आराम से इसमें पानी डाल करके इस्तेमाल करें खराब नहीं होगा इससे बनाने के लिए हम चावल का पिठार के अस्तेमाल करते हैं तो इसलिए इससे हम बार कहते हैं इसमें हम बेशन का प्रयोग नहीं करते इसलिए इससे पकौरा नहीं कहा जाता पिठार हमारा पीछ चुका है तो अब हमें जो हम कठल बॉयल करके रखे हुए हैं उससे भी हलका सा दर दरा पीछ लेना है अगर आपके पास सिलवर्टा हो तो आप सिलवर्टे में ही उसे कूट ले हम यहां मिक्सी में इसे मोटा मोटा टुक्रा काट करके इस तरह से डालते रहे हैं और इसे एक या दो बार ही चलाना है बिल्कुल मोटा हो इसे हमें दर दरा पीछ लेना है इसमें पानी हम नहीं डालेंगे इसे सुखा ही पिछना कर जरूरत हो तो थोड़ा सा पानी डालें लेकिन इसे गीला नहीं करना है बिल्कुल ही इसे सुखा सुखा पिछना इस तरह से दरदरा हमारा पिश चुका है कठर इसको बनाने के लिए हमें चाहिए मसाले तो मसाले में हमें चाहिए हरी मिर्च या कच्छा लाल मिर्च आपको लेना है हम यहां कच्छा लाल मिर्च लिए हैं और आप जितना तीखा खाना चाहें उस हिसाब से मिर्च रखे इस इसे पतला काट लेना है, थोरा सा लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, साबूत जीरा, कलोजी, इसे मंगरेला भी कहते हैं, और थोरा सा आजवाइन, ये सारी भी क्वान्टिटी आप जितना मातरा में कठल का बर्व बनाना चाहते हैं, उसके हिसाब से लेना है, और नमक तो आईए इसे बनाना सुरू करते हैं, कठल का हमने सारा पीस लिया है, इसमें अब हम टालेंगे पिथार, जो हमने चावल का पिथार पीस कर रखा हैं, पिथार इतना रखना है, जिसे की बार जो कठल का जो हमने उबले हुए कठल को जो हम खलका सा कुछ कर रखे हैं, उस उसे अच्छी तरह से यह बाइंड करें, बाइंडिंग का यह काम करता है, लाल मिर्च पाउडर और हम कच्छा लाल मिर्च भी इस्तेमाल किया कर आप ज्यादा मिर्च खाना नहीं पसंद करते हों, उसे स्कीप कर सकते हैं, मिर्च आप अपने हिसाब से रखें, अब इसे इसे अच्छे से हमने मिला लिया है, तो अब इसे हमें तल लेना है, गैस हम आउन कर लेंगे, तेल हम सरसो का लिए हैं, क्योंकि मितला मैं खाने के लिए सरसो तेल का ही इस्तेमाल किया जाता है, और इसी लिए जो भी सबजी या बॉर जो भी हम तर्वा यह सब बनाते हैं, उन सब का कलर भी, फ्लेवर भी और स्वाध भी बहुत ही इस इंडिफरेंट होता है, तो आप भी कोसिस करें कि कभी भी ये कठल की सबजी या कठल का जो हम बॉर बना रहे हैं, यह बनाए, तो तेल आप सरसो क क्य annESS ख़ल करें को हमें अच्के से गर्म करना है तो इसे इस तरह से हाथ हो से हलका चोटा चोटा बना और ओलडा है उच्राइट ररी जितना सुंदे हें इसमें प्याज लासून का क्षिटमाल बेल्कली ही नहीं होता है, यह परी तरह से साथ भी खाना होता है और इसे दो पहर के समय चावल डाल सबजी के बाद इसके साथ खाया जाता है या इसे आप पकौरे की तरह भी खा सकते हैं एक तरफ से इसे अच्छे से लाल होने देना है उसके बाद ही हम इसे पल्टेंगे बीच बीच में इसे भी नहीं पल्टेंग एक तरफ से जब यह लाल हो गया है उसके बाद हम हलका साइसे पलत लेंगे मैथिल रोज के खाने में भी दोपहर के खाने में खास करके इस तरह का जो पकोरा है या तर्वा है और बहुत ज्यादा खाने में प्रियोग किया जाता है और लगभग जो हमारा रोज के खाना रहता है वो सात्विक ही रहता है तो मैथिल खाने में सात्विक खाने का एक बहुत बहुत बड़ा सा चेन है तरह तरह की चीजें सबजी पकोरे इस तरह के हम बनाते है तो पकोरा हमारा सारा लाल हो चुका है और इसे अच्छा गोल्डन ब्राॉन होने देना है तभी निकालना है कि काफी अच्छा krizpy बन करके तयार होता है क्योंकि हमने चावल का पिधार इसमें डाला है इसके कारण यह बहुत ही पूरकुरा सा बारबन के तयार होता है तो सब्सक्रार पन आलू की सब्जी और कठल का बर दोनों ही बन के तयार है यह देखने में जितना खुबसूरत है खाने में उतना ही स्वादिस्ट होता है तो इस तरह से अब भी इसे बनाए और मैथिल स्वाद से परिचित हो मुझे उमीद है आपको भी यह स्वाद जरूर पसंद आएगा अगले वीडियो में किसी नए स्वाद के साथ तब तक के लिए बाई थैंक यू